Hello everyone, this is Doctor Anuj Kumar, Assistant Professor in Mathematics Department. Students, आज की इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं HEAVISIDE UNIT STEP FUNCTION, जिसको आप सिंपली UNIT STEP FUNCTION भी कहते हैं, और उसकी LAPLACE TRANSFORM विद एग्जांपल्स हम डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं ये जो आपका UNIT STEP FUNCTION होता है, जिसको हम HEAVISIDE UNIT STEP FUNCTION भी कहते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या है। अगर इसकी नोटेशन की बात करें तो जो UNIT STEP FUNCTION होता है उसको capital U, U for unit है ना, capital U T minus A से इसको डिफाइन किया जाता है, डिनोट किया जाता है। तो capital U T minus A इसकी नोटेशन होती है। और इसकी जो डेफिनेशन होती है, और इसकी डेफिनेशन कुछ इस प्रकार से है कि जो यू टी माइनस ए होगा हमारा HEAVISIDE UNIT FUNCTION, वो इस तरीके से डिफाइन होता है कि अगर आप लेते हो टी की वैल्यू लेस देन ए तो ये हमेशा जीरो होगा। टी की वैल्यू लेस देन ए पर ये UNIT STEP FUNCTION क्या होगा, जीरो होगा। लेकिन अगर वैल्यू लेते हैं आप टी की greater than equal to A तो वहां पर ये वन देगा, वन। इसीलिए इस, इस वन की वजह से ही इसको UNIT STEP FUNCTION बोला गया है। तो t greater than equal to A के लिए वन वैल्यू देगा ये हमारे, है ना, और टी लेस देन ए के लिए हमें जीरो वैल्यू देगा। अगर इसके ग्राफ की बात करें तो मैंने मान लिया कि यहाँ पर ये हमारा टी फंक्शन है और ये हमारा u of t minus A, जिसका हम ग्राफ बनाएंगे UNIT STEP FUNCTION का। तो यहाँ पर मैंने कंसिडर किया, यहाँ पर कहीं हमारा ए पॉइंट है, ये हमारा ए पॉइंट है। तो जब हमारी टी की वैल्यू लेस देन ए होगी, तो यानी कि इस साइड में हम होंगे, टी की वैल्यू लेस देन ए होगी तो ये हमें जीरो वैल्यू देगा, जिसको मैंने ग्रीन कलर से मार्क करके दिखाया। कैसी वैल्यू देगा, जीरो वैल्यू देगा। लेकिन जब टी हमारा ए या ए से बड़ा हो जाएगा, टी ए या ए से बड़ा होने का मतलब इस साइड में पहुंच जाएगा, टी ग्रेटर देन ए या इक्वल टू ए, तो उस केस में हमें ये वैल्यू देगा वन। वन मैं मान लेता हूँ ये हमारा वन के कोरस्पॉन्डिंग एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी, ये हमारा वन वैल्यू देगा, ठीक है। तो ये होता है HEAVISIDE UNIT STEP FUNCTION या UNIT STEP FUNCTION का ग्राफ, जो लेस देन ए पर जीरो वैल्यू देगा और greater than equal to A पर वन वैल्यू देगा। और अगर इसका हम पर्टिकुलर केस डिफाइन करें, पर्टिकुलर केस मतलब ये जो हमने डेफिनेशन डिफाइन की है ऊपर UNIT STEP FUNCTION की, अगर इसमें हम ए को जीरो रख दे, ए को जीरो रखने पर इसमें हमारा यू टी बन जाएगा सिंपली, और यू टी की डेफिनेशन क्या होगी कि जीरो वैल्यू देगा जब टी लेस देन जीरो, ए को हमने जीरो रखा है, और वन वैल्यू देगा जब t greater than equal to zero. तो ये पर्टिकुलर केस हो जाएगा UNIT STEP FUNCTION का कि यू टी हमें जीरो वैल्यू देगा जब टी लेस देन जीरो और यू टी हमें वन वैल्यू देगा जब t greater than equal to zero. Graph की बात करें तो इसका ग्राफ इस बार इस तरीके से होगा।
ठीक है, टी लेस देन जीरो इधर सब जीरो वैल्यू देगा ये, और t greater than equal to one पर, t greater than equal to zero पर ये वन वैल्यू देगा। तो वन के लिए मैंने यहाँ पर ये लाइन डाली है ऊपर ग्रीन कलर से। ठीक है, तो ये भी हमारा UNIT STEP FUNCTION या HEAVISIDE UNIT STEP FUNCTION का पर्टिकुलर केस होता है। अब हम फाइंड करेंगे इस UNIT STEP FUNCTION की LAPLACE TRANSFORM, है ना। और LAPLACE TRANSFORM के लिए सबसे पहले we have जो हमारी डेफिनेशन है UNIT STEP FUNCTION की वो मैंने रखी, U t minus a zero value when t less than a, one value t greater than equal to a. और LAPLACE TRANSFORM फाइंड करने के लिए आपके पास फॉर्मूला होता है, अगर आप किसी फंक्शन जी टी का LAPLACE TRANSFORM निकालते हैं बाय द डेफिनेशन, तो आपको जीरो से इन्फिनिटी इंटीग्रेशन करना होगा, ई की पावर माइनस पी टी और जी टी फंक्शन वहाँ पर इस तरीके से प्रोडक्ट करके हमें इसका इंटीग्रेशन करना होता है। लेकिन यहाँ पर जो LAPLACE TRANSFORM है आपको यू टी माइनस ए की निकालनी है, जो UNIT STEP FUNCTION है, देयरफॉर तो जी टी की जगह पर हम रख देंगे यू टी माइनस ए। तो बोथ साइड में जी टी की जगह पर क्या रखा जाएगा, यू टी माइनस ए। ठीक है, लेकिन जो आपका U t minus unit step function होता है वो आपका कहाँ पर ब्रेक है, ए पर ब्रेक है। तो हम इस इंटीग्रेशन को ए पर ब्रेक कर देंगे। पहले हम जाएंगे जीरो से ए और फिर हम चले जाएंगे ए से इन्फिनिटी। ठीक है, अगर आप जीरो से ए जाते हैं, अगर आप जीरो से ए जाते हैं तो ई की पावर माइनस पी टी तो ई की पावर माइनस पी टी ही रहेगा बोथ साइड में, है ना। जीरो से ए जाने पर UNIT STEP FUNCTION की वैल्यू क्या होगी, जीरो से ए जाने पर UNIT STEP FUNCTION की वैल्यू होगी जीरो, तो फर्स्ट टर्म सारी जीरो हो जाएगी। फिर जब ए से इन्फिनिटी जाएंगे, यानी कि ए या ए से बड़ी वैल्यू पर जाएंगे, तो यू टी माइनस ए क्या वैल्यू देता है, वन, तो यहाँ पर रख देंगे वन डी टी। ठीक है, अब हमें क्या करना है, फर्स्ट इंटीग्रेशन तो जीरो हो जाएगा, सेकंड इंटीग्रेशन हमें मिलेगा ए से इन्फिनिटी ई की power minus P t d t. बस आपको ये इंटीग्रेशन कर देना है, ई की power minus P t upon होता है <clears throat> माइनस पी, ठीक है, और इसमें लिमिट रखी जाएगी ए से infinity. First limit P T की जगह पर इन्फिनिटी रख देते हैं, तो ई की power minus infinity upon minus p. Second limit t की जगह पर ए रख देते हैं, ई की power minus a p upon minus p. E की पावर माइनस इन्फिनिटी होता है जीरो, तो इससे आपको मिलेगा ई की power minus a p upon p, और पी क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो। तो ये किसकी LAPLACE TRANSFORM आई है हमारी, ये LAPLACE TRANSFORM आई है U t minus a function की, यानी कि UNIT STEP FUNCTION की लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन का आपके पास फॉर्मूला आ गया। और अगर आपको LAPLACE TRANSFORM निकालनी है UNIT STEP FUNCTION की, तो हमारा फॉर्मूला होता है ई की power minus a p divide by p.
ठीक है, e की power minus A P divide by P, ये LAPLACE TRANSFORM होती है UNIT STEP FUNCTION की। अगर आपको पूछी जाती है कि find the Laplace transform for unit step function, तो आप इस तरीके से LAPLACE TRANSFORM की unit step function, sorry unit step function की LAPLACE TRANSFORM निकाल के दिखा सकते हैं। इसमें भी अगर पर्टिकुलर केस बनाए, हम ए को जीरो रखे, जैसे ऊपर मैंने ग्राफ में बताया था आपको, पर्टिकुलर केस बनाया, ए को मैंने रखा जीरो, तो इससे आपको लाप्लास मिलेगी, इससे आपको LAPLACE TRANSFORM मिलेगी यूटी की, और यूटी की LAPLACE TRANSFORM ए को जीरो रखने पर मिलेगी ई की power minus zero P upon P, E की पावर जीरो वन हो जाएगा तो वन अपॉन पी। ठीक है, तो अगर पर्टिकुलर केस ले तो LAPLACE TRANSFORM हो जाती है हमारी वन अपॉन पी। अब UNIT STEP FUNCTION की जो हमने LAPLACE TRANSFORM निकाली है, है ना, इससे हम किसी फंक्शन की LAPLACE TRANSFORM निकाल सकते हैं UNIT STEP FUNCTION का यूज करते हुए। कैसे निकालेंगे, उसके लिए हम यहाँ पर UNIT STEP FUNCTION को सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम से मर्ज करेंगे। UNIT STEP FUNCTION को किससे मर्ज करेंगे, सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम से। अगर आपको सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम याद है तो मैं आपको थोड़ा सा रिवाइज करा दूं। सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम ये बताई थी मैंने कि LAPLACE TRANSFORM अगर एफ टी का एफ ऑफ पी हो, ठीक है, then और वहां पर एक जी टी फंक्शन हो हमारा, ठीक है, और जी टी फंक्शन कुछ इस तरीके से डिफाइन हो कि वो वैल्यू जीरो दे जब टी लेस देन ए, और वो value f of t minus a दे जब t greater than equal to a, तब उस केस में जो लाप्लास ऑफ जी टी होता है वो होगा ई की power minus a p into f of p. ये हमारी थी सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम। तो सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम का यूज करते हुए हम UNIT STEP FUNCTION दोनों को मर्ज करेंगे। कैसे करते हैं, आप जानते हैं कि यू टी माइनस ए जो UNIT STEP FUNCTION होता है उसकी डेफिनेशन होती है हमारी zero t less than a के लिए, t greater than equal to a के लिए वन। अब हमने क्या किया, इस फंक्शन में दोनों साइड में हमने एफ टी माइनस ए से मल्टीप्लाई कर दी। ये जो हमारा U T minus A function है जिसकी डेफिनेशन हमारी थी जीरो जब टी लेस देन ए और वन जब हमारा t greater than equal to a. अगर हम इसमें एफ टी माइनस ए की मल्टीप्लाई कर दे तो अंदर यहाँ पर जीरो के साथ होगा मल्टीप्लाई तो जीरो बन जाएगा, फिर वन के साथ होगा तो f of t minus a बनेगा। तो अगर f t minus a function की मल्टीप्लाई कर दे हम यू टी माइनस ए के साथ तो ये फंक्शन बन जाएगा, है ना। और इस फंक्शन को मैं मान लेता हूँ जी टी, क्योंकि मुझे इसमें सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम लगानी है। सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम की फॉर्म ही बन गई सॉरी, तो ये सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम की फॉर्म बन जाएगी हमारी अगर जी टी मानते हैं तो। अब हम इसकी LAPLACE TRANSFORM निकालेंगे, है ना। Then by second shifting theorem, then by second shifting theorem, अगर हम यहाँ पर सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम को यूज़ करें तो लाप्लास हम जी टी की फाइंड कर सकते हैं। लाप्लास जी टी की होगी यहाँ पर माइनस ए पी ई की पावर और एफ ऑफ पी, है ना, ई की power minus A P F of P, ये हमारी होती है जी टी की LAPLACE TRANSFORM. जी टी की वैल्यू रख देंगे। जी टी हमने किसको माना है, जी टी हमने माना है f of t minus a u t minus a को, तो LAPLACE TRANSFORM हो जाएगी f of t minus a u of t minus a, और वो किसके बराबर होती है, ई की पावर माइनस ए पी और एफ ऑफ पी के, जिसको आप ई की पावर माइनस ए पी और Laplace transform of F T भी कह सकते हो। तो ये हमने एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला यूज, यूज़ करने वाले आगे एग्जाम्पल्स में हम, है ना, जिसमें हमने सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम का यूज़ करके एक नया फॉर्मूला ड्राइव किया। अगर आपको लाप्लास निकालनी हो कभी किसकी, f of t minus a into में U T minus a function की, तो वो होती है ई की पावर माइनस ए पी और लाप्लास ऑफ एफ टी, या लाप्लास ऑफ एफ टी को आप एफ पी भी कह सकते हैं। इसमें भी आप पर्टिकुलर केस बना सकते हो। <clears throat> इसमें हम ए को जीरो पुट कर सकते हैं। अगर ए को जीरो पुट करेंगे तो लाप्लास मिलेगी आपको किसकी, F T into U T की, और ए को जीरो पुट करने पर आपका क्या बनेगा यहाँ पर, ई की पावर जीरो यानी कि वन और लाप्लास ऑफ एफ टी यानी कि एफ पी ही बनेगा। तो ये हमारा इसका पर्टिकुलर केस हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, अब UNIT STEP FUNCTION को यूज़ करके हम <clears throat> कई इंपॉर्टेंट फंक्शंस की LAPLACE TRANSFORM निकाल सकते हैं, और उसमें फॉर्मूला लगता है ये जो मैंने ऊपर लिखा है बॉक्स में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। इसका यूज़ करके अब हम कई सारे फंक्शन की LAPLACE TRANSFORM निकालेंगे। <clears throat> एग्जाम्पल नंबर वन लेते हैं। <clears throat> Express the following function in term of unit step function. इस फंक्शन को आपको UNIT STEP FUNCTION में बदलना है और साथ ही साथ में इसकी LAPLACE TRANSFORM भी फाइंड करनी है। तो जो हमारा गिवन फंक्शन है वो हम ले लेते हैं। गिवन फंक्शन है एफ टी, जो कि टी माइनस वन वैल्यू देगा जब टी लाई करेगा वन से टू, जो कि थ्री माइनस टी वैल्यू देगा जब टी लाई करेगा टू से थ्री। तो इसको हम UNIT STEP FUNCTION में बदलेंगे। कैसे बदलते हैं, बहुत सिंपल सा तरीका है कि जो हमें गिवन है वो लिख लेंगे, देन फिर एफ टी को हम कन्वर्ट करेंगे जो फंक्शन की डेफिनेशन है वो लेंगे t minus one, ये हमारी फंक्शन की डेफिनेशन है। फिर एक ब्रैकेट लगाएंगे और ये देखेंगे कि किस किस के लिए है, है ना। ये है हमारी वन से टू के लिए, ये किसके लिए है, वन से टू के लिए। तो इस वन के लिए हमारा बनेगा यू टी माइनस वन और इस टू के लिए हमारा बनेगा यू टी माइनस टू, और दोनों को हम क्या कर देंगे, माइनस साइन लगा देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम UNIT STEP FUNCTION में बदलते हैं। फिर प्लस, फिर हमारी जो दूसरा है वो थ्री माइनस टी है। अब थ्री माइनस टी किसके लिए है, टू से थ्री के लिए, तो टू के लिए बनेगा यू टी माइनस टू, फिर एक माइनस बीच में आएगा और फिर आएगा आपका यू टी माइनस थ्री। तो अगर कोई फंक्शन आपके पास है तो इस फॉर्म को यूज करके आप उसकी UNIT STEP FUNCTION में कन्वर्ट कर सकते हो। <clears throat> तो हमने यहाँ पर इसको UNIT STEP FUNCTION में बदला। बहुत सिंपल सा तरीका है कि जो हमें दिया है, डेफिनेशन दी है टी माइनस वन, उसको लिख लेंगे। फिर जिस इंटरवल के लिए है वो वन से टू के लिए है, ठीक है। तो वन के लिए यू टी माइनस वन और टू के लिए यू टी माइनस टू और बीच में एक साइन लगा देंगे, ठीक है। ऐसे ही दूसरे उसके लिए किया मैंने three minus two, sorry three minus T लिखा और टू से थ्री के लिए है वो हमारा, अगर वो टू से थ्री के लिए है तो उसमें भी हम क्या करेंगे, टू के लिए U T minus two, three के लिए यू टी माइनस थ्री और बीच में एक माइनस साइन लग जाएगा। तो इस तरीके से हमारा पूरा फंक्शन जो है UNIT STEP FUNCTION में कन्वर्ट होगा। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई अगर करें तो ये मिलेगा आपको t minus one U T minus one, फिर minus t minus one U T minus two और फिर plus three minus T U T minus two और फिर माइनस थ्री माइनस टी, जिसको मैं प्लस कर देता हूँ, t minus three U T minus three, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सॉल्व अगर करें और, तो t minus one U T minus one, ठीक है, ये एफ टी को हमने UNIT STEP FUNCTION में लिखा है। और इस टर्म को और इस टर्म को अगर U T minus T common लेकर के सॉल्व करें, इसमें इन दोनों टर्म में से क्या कॉमन आएगा, U T minus two common आएगा। तो ऊपर से मिलेगा आपको माइनस टी प्लस वन, नीचे से मिलेगा आपको थ्री माइनस टी। इसको सॉल्व करके आएगा फोर माइनस टू टी, है ना, <clears throat> जिसमें से हम माइनस टू कॉमन ले सकते हैं, तो ये टी माइनस टू बन जाएगा। तो इसको हम लिख सकते हैं माइनस टू इंटू में t minus two U T minus two, और लास्ट की जो टर्म है वो हमारी सिंगल टर्म है, वो हमारी बनेगी plus t minus three U T minus three.
अब इसमें जो मैंने आपको सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम वाली प्रॉपर्टी बताई थी ऊपर LAPLACE TRANSFORM निकालने की, वो हम अप्लाई कर देंगे। बोथ साइड LAPLACE TRANSFORM ले लेते हैं। देयरफॉर लाप्लास जो एफ टी का होगा वो हमारा होगा Laplace of t minus one U t minus one minus two Laplace of t minus two U t minus two, फिर plus Laplace of t minus three U t minus three. तो मैंने हर टर्म में LAPLACE TRANSFORM को अप्लाई कर दिया। अब इसमें जो फॉर्मूला जस्ट ऊपर मैंने बताया था वो लगाएंगे। फॉर्मूला मैंने बताया था आपको कि अगर लाप्लास आपको निकालनी हो F t minus a U t minus a की, तो वो होती है हमारी ई की power minus A P, E की पावर माइनस ए पी और Laplace of F T, E की पावर माइनस ए पी और लाप्लास ऑफ एफ टी। ठीक है, तो ये होता है हमारा फॉर्मूला। अगर इस फॉर्मूले को यहाँ पर अप्लाई करें तो ये हो जाएगा हमारा ई की पावर माइनस वन पी और Laplace of F T, F T कितना मिलेगा आपको, Laplace of t minus two, ऐसे यहाँ पर होगा ई की पावर माइनस टू पी और लाप्लास ऑफ टी, ऐसे ये हो जाएगा ई की पावर माइनस थ्री पी और लाप्लास ऑफ टी। और आपको लाप्लास ऑफ टी निकालना आता है, है ना। ये होगा आपका factorial, factorial two and sorry ये होता है हमारा फैक्टोरियल, फैक्टोरियल वन अपॉन पी की पावर एन प्लस वन यानी कि टू। ठीक है, तो one upon p square minus two e की पावर माइनस टू पी, ये भी आपका वन अपॉन पी स्क्वायर और ये भी ई की power minus three P into में वन अपॉन पी स्क्वायर। ठीक है, तो ये हमारी LAPLACE TRANSFORM हो जाएगी। एक तो ये फॉर्मूला यूज़ किया है और साथ साथ में कौन सा फॉर्मूला यूज़ किया है, लाप्लास ऑफ टी की पावर एन वाला। टी की पावर एन वाला फॉर्मूला होता है फैक्टोरियल एन टी की power n plus one, sorry P की पावर एन प्लस वन। तो ये दो फॉर्मूले हमने यूज़ किए हैं जिसको आप मेंशन कर सकते हैं। <clears throat> तो किसी भी फंक्शन को आप LAPLACE TRANSFORM निकाल सकते हो by using unit step function. <clears throat> दूसरा क्वेश्चन है आपका, find the Laplace transform of this function. इस फंक्शन की LAPLACE TRANSFORM निकालनी है। आप देख सकते हैं इसमें यू टी माइनस थ्री है। एक बात मैं और बता दूं, कभी-कभी इस UNIT STEP FUNCTION को यू टी माइनस थ्री की जगह पे ऐसा भी लिखा आ सकता है h of t minus three, क्योंकि HEAVISIDE UNIT STEP FUNCTION के लिए कुछ बुक्स में एच से भी डिनोट करते हैं इसको, तो दोनों का सेम मीनिंग होता है। यू टी माइनस थ्री लिखा हो, एच टी माइनस थ्री लिखा हो, बोथ आर सेम।
अब यहाँ पर LAPLACE TRANSFORM आपको निकालनी है, तो LAPLACE TRANSFORM निकाल लेते हैं t square u t minus three की। आपको फॉर्मूला लगाने के लिए फॉर्मूला आपके पास होता है Laplace of f of t minus a, है ना, और u of t minus a. Formula होता है ई की पावर माइनस ए पी, ई की पावर माइनस ए पी और f of p, f of p का मतलब लाप्लास ऑफ एफ टी, ये हमारा फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूले को लगाने के लिए पहले इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा। तो इस फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए मैंने क्या किया, इसमें जो टी स्क्वायर है, टी का क्या है हमारा होल स्क्वायर है, इसको मैंने लिख दिया थ्री ऐड किया इसमें और थ्री को मैंने सब्ट्रैक्ट किया और यू टी माइनस थ्री इसको मैंने इस फॉर्म में लिखा। ठीक है, इस फॉर्म में अगर लिखते हैं यहाँ पर तो ये हमारा फंक्शन बन जाएगा Laplace of f t minus three, ठीक है, और ये फंक्शन बनेगा u of t minus three, और बाय द फॉर्मूला ये क्या मिलेगा आपको, ई की पावर माइनस ए पी यानी कि माइनस थ्री पी और लाप्लास ऑफ एफ टी, ये हमारा फॉर्मूला चलेगा। अब एफ टी क्या काम करेगा हमारा यहाँ पर, है ना, एफ टी हमारा होगा टी प्लस थ्री का स्क्वायर। एफ टी हमारा कैसा फंक्शन होगा, हेयर यहाँ पे लिख सकते हैं आप लोग, हेयर एफ टी जो फंक्शन हमारा होगा वो होगा टी प्लस थ्री का होल स्क्वायर, जिसकी हमें LAPLACE TRANSFORM निकालनी है। तो यहाँ पर एफ टी की वैल्यू रख देते हैं, ई की पावर माइनस थ्री पी और Laplace of t plus three का होल स्क्वायर, ई की power minus three p Laplace of square open करेंगे t square plus six t plus nine और ई की power minus three p Laplace of t square plus six Laplace of t plus nine Laplace of one. सबकी वैल्यू हम यहाँ पर रख देंगे। ई की पावर माइनस थ्री पी बाहर रहेगा, Laplace of t square factorial two divide by p की power three, six factorial one divide by p square nine into one upon p. तो ये हमारा हो जाएगा इसका LAPLACE TRANSFORM. और फॉर्मूला कौन सा अप्लाई किया आपने, लाप्लास ऑफ टी की पावर एन वाला लास्ट में जो होता है फैक्टोरियल एन अपॉन पी की पावर एन प्लस वन। ठीक है, ये फॉर्मूला हमने यहाँ पर अप्लाई किया है। एक काफी इंपॉर्टेंट एग्जांपल लेते हैं। Express the following function in terms of the unit step function and find its Laplace transform. इस फंक्शन को आपको पहले तो UNIT STEP FUNCTION में ब-, बदलना है, ठीक है, और फिर UNIT STEP FUNCTION में बदल के इसकी LAPLACE TRANSFORM फाइंड करनी है।
सबसे पहला काम है कि जो ग्राफ आपको दिया है उस ग्राफ को देखते हुए फंक्शन को कंस्ट्रक्ट करना। ग्राफ में आपको दिया है एक तरफ टी है, एक तरफ आपका एफ टी है और वन टू पॉइंट आपको दिए हैं। वन टू का मतलब ये पॉइंट हमारा होगा वन कोमा जीरो पॉइंट, और अगर ये टू पॉइंट है तो ये पॉइंट हमारा हो जाएगा टू कोमा वन, क्योंकि UNIT STEP FUNCTION है तो ये वैल्यू वन होगी। UNIT STEP FUNCTION है तो ये वैल्यू क्या होगी, वन होगी, क्योंकि वन के वन के कोरस्पॉन्डिंग हमें सीधी लाइन मिलती है। तो अब हमारा काम है, अब हमारा काम है इस लाइन को फाइंड करना, जिसको मैं हाईलाइट करता हूँ ऑरेंज कलर से। हमारा काम है इस लाइन को फाइंड करना, और इस लाइन के दो पॉइंट मुझे पता है, और वे दो पॉइंट है हमारे वन जीरो और टू वन। यानी कि अब हम वन जीरो और टू वन से पास होने वाली लाइन बनाएंगे, ठीक है, जिसमें हमारा फॉर्मूला लगेगा y minus y one equal to y two minus y one divide by x two minus x one into x minus x one. ये फॉर्मूला लगाएंगे, लेकिन ये ध्यान रखना है आपको कि y का काम करेगा यहाँ पर एफ टी, ठीक है, y का काम करेगा एफ टी और x का काम करेगा t। तो f t minus y one यानी कि जीरो इक्वल टू ये हो जाएगा हमारा कितना, y two minus y one यानी कि y two minus y one यानी कि वन माइनस जीरो, ये वन है, one minus zero upon two minus one और x minus यानी कि t minus t minus one. Solve करके इसको मिलेगा आपको f t equal to t minus one, यानी कि यहाँ से यहाँ तक जो वैल्यू है हमारी, ये हमारी टी माइनस वन वैल्यू होगी, और ये हमारी कैसी वैल्यू होगी, वन वैल्यू होगी, और यहाँ से यहाँ तक जो वैल्यू होगी ये वैल्यू हमारी जीरो होगी, ठीक है। तो इस तरीके से हम फंक्शन को डिफाइन करेंगे कि जब जीरो से वन जाएंगे तो एफ टी लेगा हमारा जीरो वैल्यू। जब हम जीरो से वन जाए, जीरो से वन जाएंगे तो एफ टी कैसी वैल्यू लेगा, जीरो। जब हम जाएंगे वन से लेकर टू तो वैल्यू लेगा टी माइनस वन, जो मैंने लाइन बना के दिखाई है, और जब हम जाएंगे greater than equal to two तो वैल्यू लेगा वन। तो इस तरीके से हमारा UNIT STEP FUNCTION कंस्ट्रक्ट हो जाएगा, है ना। तो आप लिख सकते हैं हेयर एफ टी जो फंक्शन हमारा यहाँ पर कंस्ट्रक्ट हुआ वो हमें जीरो वैल्यू देगा जब टी वेरी करेगा जीरो से वन, जैसे कि आपने यहाँ पर देखा ऊपर, ये जीरो से वन पर जीरो वैल्यू होगी। फिर जब टी वेरी करेगा वन से टू तो आपको वैल्यू मिली है टी माइनस वन। फिर जब हम जाएंगे टी ग्रेटर देन टू तो वैल्यू मिलेगी आपको वन, क्योंकि ग्राफ हमारा तीन हिस्सों में ब्रेक हुआ है, जीरो से वन, फिर वन से टू और फिर टू से ग्रेटर देन, ठीक है। तो ये हमारा एफ टी फंक्शन बनेगा। अब इसको हमें बदलना है UNIT STEP FUNCTION में। UNIT STEP FUNCTION में बदलने के लिए मैंने जस्ट अभी आपको बताया था एफ टी इक्वल टू पहली वैल्यू जीरो, पहले पॉइंट के लिए U T minus zero minus दूसरे पॉइंट के लिए यू टी माइनस वन।
फिर प्लस टी माइनस वन, इसकी में जो पहली वैल्यू है उसके लिए u t minus one minus u t minus two, फिर प्लस वन, ये हो जाएगा आपका यू टी माइनस टू, और आगे इसमें अपर, अपर पॉइंट हमें पता नहीं तो यू टी माइनस टू तक ही हम इसको लिख के छोड़ देंगे, ठीक है। तो ये हमारा यू टी माइनस टू हो जाएगा। तो ये फंक्शन हमें बन जा, हमारा बन जाएगा। इसको हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। जो जीरो के लिए वैल्यू है वो तो जीरो ही हो जाएगी, तो एफ टी फंक्शन हमें मिलेगा, एफ टी फंक्शन हमें मल्टीप्लाई करके यहाँ पर मिलेगा t minus one U t minus one और minus t minus one U t minus two और plus U t minus two. इसको अगर थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करें तो ये हो जाएगा t minus one U t minus one, और इन दोनों को भी सॉल्व कर लेते हैं। इन दोनों को अगर सॉल्व करेंगे तो ये हमें मिलेगा माइनस कॉमन लेने पर t minus two U t minus two. दोनों तरफ लाप्लास लगा देंगे, है ना। इधर भी लाप्लास लगाएंगे तो लाप्लास ऑफ एफ टी निकलेगा, इधर लाप्लास लगाएंगे तो Laplace of t minus one U t minus one और Laplace of t minus two U t minus two. इसमें लगा देंगे थ्योरम जो ऊपर पड़ी है, ई की पावर माइनस ए पी, ए की वैल्यू वन है, और लाप्लास ऑफ एफ टी यानी कि लाप्लास ऑफ टी, ठीक है। यहाँ पर ई की power minus A P, A की वैल्यू टू है, लाप्लास ऑफ टी, और टी की लाप्लास आप जानते हैं वन अपॉन पी स्क्वायर होता है, तो ई की power minus P upon P square और ई की power minus two P upon P square, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा इस फंक्शन का LAPLACE TRANSFORM. काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन माना जाता है क्योंकि इसमें ग्राफ दिया था, हमें फंक्शन भी अपने आप ही बनाना पड़ा। एक लास्ट क्वेश्चन और लेते हैं, find the Laplace transform of unit step function. ये UNIT STEP FUNCTION दिया है, इसकी LAPLACE TRANSFORM निकालनी है। पहले इसको हम sorry by unit step function, पहले इसको हम UNIT STEP FUNCTION में कन्वर्ट करेंगे। तो zero into U t minus zero first point के लिए minus U t minus pi by two जो कि आपका अपर लिमिट है उसके लिए, फिर plus sine t U t U t minus pi by two, ठीक है। और सेकंड हमें पता नहीं तो उसको हम माइनस जीरो करके छोड़ देंगे क्योंकि अपर लिमिट का हमें पता नहीं है। और अगर इसमें देखा जाए तो फर्स्ट टर्म तो जीरो ही हो जाएगी, तो एफ टी हमें क्या मिला, एफ टी हमें मिलेगा sine t u of t minus pi by two.
अब इसको हमें फॉर्मूले की फॉर्म में बनाना है। फॉर्मूले की फॉर्म हमारी होती है कि एक function f t minus a होना चाहिए, उसके साथ में यू टी माइनस ए होना चाहिए, तब उसकी हम लाप्लास निकाल सकते हैं और उसकी लाप्लास होती है ई की पावर माइनस ए पी और लाप्लास ऑफ एफ टी। तो इस फॉर्मूले की फॉर्म बना, इस फॉर्मूले की फॉर्म में हमें इसको कन्वर्ट करना होगा। कन्वर्ट करने के लिए सिंपल सी बात है कि जो साइन है, ठीक है, टी तो हमारा टी ही रहेगा, इसमें पाई बाई टू मुझे ऐड करना पड़ेगा और पाई बाई टू मुझे इसमें सब्ट्रैक्ट करना होगा और ये हो जाएगा u t minus pi by two, ठीक है, ये हमें मिलेगा। और इसको भी हम क्या लिख सकते हैं, इसमें भी हम जो ये साइन है इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि sine pi by two plus t minus pi by two और u t minus pi by two, ठीक है। साइन नब्बे प्लस थीटा कोस थीटा होता है तो ये cos t minus pi by two बन जाएगा और ये होगा u t minus pi by two. अब ये उस फॉर्म में आ गया जो कि हमारा फॉर्मूले की फॉर्म है। ए का काम यहाँ पर करते हैं पाई बाई टू, तो ई की पावर माइनस ए पी यानी कि पाई बाई टू पी और लाप्लास ऑफ एफ टी, और एफ टी का काम कौन करता है यहाँ पर, कोस टी, ठीक है। और कोस टी का जो LAPLACE TRANSFORM होता है वो होगा p upon p square plus one. कौन से फॉर्मूले से, क्योंकि आपको फॉर्मूला पता है Laplace of cos A t, ये हमारा होता है p upon p square plus a square, ठीक है। तो ये होता है किसी भी फंक्शन को LAPLACE TRANSFORM निकालना by using unit step function. काफ़ी बड़े-बड़े क्वेश्चन इससे इजी हो जाते हैं अगर आप UNIT STEP FUNCTION में कन्वर्ट करना जानते हैं तो बहुत ईजी होता है, है ना। और ये हमारा लो जो LAPLACE TRANSFORM Laplace TRANSFORM वाला पोर्शन है ये खत्म हुआ। अब इसमें हम सीखेंगे लाप्लास इनवर्स निकालना, ठीक है। आपको लाप्लास आ गया, अब इसका इनवर्स निकालना सीखेंगे। जब दोनों आ जाएंगे लाप्लास और लाप्लास इनवर्स, फिर हम सीखेंगे इसमें लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन से डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करना, जहां से लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक वही होगा। पर ये सारे फॉर्मूले वहां पर मिक्स यूज होंगे, आपको खुद पहचान करनी है कि कौन सा फॉर्मूला।